फ्रेंड्स, आज हम TENSE के बारे में विस्तार से जानेंगे। TENSE का मतलब होता है काल, या फिर हम इसे समय भी कहते हैं। TENSE के तीन प्रकार होते हैं। पहला है प्रेजेंट TENSE मीन्स वर्तमान काल। दूसरा है पास्ट TENSE अर्थात भूतकाल, और तीसरा है फ्यूचर TENSE मीन्स भविष्यकाल। इन तीनों TENSE के चार-चार भाग होते हैं, जिसे हम आगे चलकर विस्तार से जानते हैं। पहला TENSE है प्रेजेंट TENSE यानी वर्तमान काल, जिसका पहला भाग है प्रेजेंट इंडेफिनिट TENSE, या फिर हम इसे सिंपल प्रेजेंट भी कहते हैं, जिसे हम हिंदी में अनिश्चित वर्तमान काल कहते हैं। दूसरा है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, या फिर हम इसे प्रेजेंट इम्परफेक्ट भी कहते हैं, जिसे हम हिंदी में चालू वर्तमान काल कहते हैं। तीसरा है प्रेजेंट परफेक्ट TENSE, जिसे हम पूर्ण वर्तमान कहते हैं। चौथा है प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस TENSE। दूसरा TENSE है पास्ट TENSE। इसके चार भाग हैं। पहला भाग है पास्ट इंडेफिनिट TENSE, या हम फिर इसे सिंपल पास्ट भी कहते हैं, जिसे हम हिंदी में अनिश्चित भूतकाल कहते हैं। दूसरा है पास्ट कॉन्टिन्यूअस TENSE या फिर पास्ट इम्परफेक्ट TENSE, जिसे हम हिंदी में चालू भूतकाल कहते हैं। तीसरा है पास्ट परफेक्ट TENSE यानी कि पूर्ण भूतकाल। चौथा है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस TENSE। अब हम फ्यूचर के चार भागों को जानेंगे। पहला है फ्यूचर इंडेफिनिट TENSE, या फिर हम इसे सिंपल फ्यूचर भी कहते हैं, जिसको हम हिंदी में कहते हैं अनिश्चित भविष्यकाल। दूसरा है फ्यूचर कंटिन्यूअस, या फिर हम फ्यूचर इम्परफेक्ट भी कहते हैं, जिसको हम हिंदी में कहते हैं चालू भविष्यकाल। तीसरा है फ्यूचर परफेक्ट TENSE, जिसे हम हिंदी में पूर्ण भविष्यकाल कहते हैं।